आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम दलवंती है और मैं राजकीय कन्या प्राथमिक पाठशाला बदानी, जिला झज्जर में कार्यरत हूँ और आज एक बार फिर से उपस्थित हूँ एक नई प्रस्तुति के साथ। आज हम कक्षा पांचवी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल में संकलित पाठ तेरह धरोहर को लेकर चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, धरोहर का अर्थ है अमानत। धरोहर शब्द सुनते ही हमारा मस्तिष्क किसी ऐसी वस्तु अथवा परंपरा की कल्पना करने लगता है जो हमारे पूर्वजों द्वारा संजोई गई और संभाल कर आने वाली पीढ़ी को सौंपी गई हो। विकास के साथ साथ कुछ चीज़ें पुरानी हो जाती हैं और उनका प्रयोग समाप्त हो जाता है, किंतु उनकी जानकारी हमें विकास के इतिहास से परिचित कराती है। तो आइए आज इसी कड़ी में हमारी परंपराओं से रूबरू करवाने हेतु मैं आपको लिए चलती हूँ एक संग्रहालय, जिसका नाम है धरोहर। यह संग्रहालय कुरुक्षेत्र में स्थापित किया गया है और हरियाणवी परंपराओं का जीवित चित्र प्रस्तुत करता है। इसमें हरियाणा प्रदेश के रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, त्योहार, रीति रिवाज की संपूर्ण झांकी देखी जा सकती है। इसे देखकर लगता है मानो हरियाणा की संस्कृति जीवंत हो उठी है। यहाँ छाया चित्रों के माध्यम से हरियाणा की संस्कृति के विभिन्न पहलुओं को सहजता से दिखाया गया है। इस संग्रहालय में पुरस्कृत खिलाड़ियों के चित्रों के साथ साथ स्वतंत्रता सेनानियों के बोलते हुए से चित्र आपको सहज ही आकर्षित और प्रेरित करते हैं। थोड़ा आगे चलते हैं तो कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने इस संग्रहालय को स्थापित कर शताब्दियों पुरानी पांडुलिपियों को भी सहेज कर जीवित सा कर दिया गया है। धरोहर के नाम को साकार बनाते हुए मोहनबाड़ी की खुदाई से निकला 1200 वर्ष पुराना मटका इस संग्रहालय की शान बना हुआ है, जिसे देखकर ये पंक्तियां स्वतः याद आ जाती हैं। बंद कमरों में चीजें पुरानी भला अब कौन रखता है, बंद कमरों में चीजें पुरानी भला अब कौन रखता है, शहरों में परिंदों के लिए पानी भला अब कौन रखता है, संभाल कर बुजुर्गों की निशानी भला कौन रखता है, संभाल कर बुजुर्गों की निशानी भला कौन रखता है। लेकिन धरोहर ने हमारे बुजुर्गों की निशानियां संभाल कर रखी हुई हैं और अभी तक रख रहे हैं। इन पंक्तियों का उत्तर हमें धरोहर में बहुत सुंदर ढंग से देखने को मिल जाता है। खाट पर कपड़े की झूल बांधकर अपने बच्चों को झुलाती हरियाणवी महिलाएँ वात्सल्य को एक नई पहचान देती हैं। जो हाथ खेत में पुरुष के साथ लावणी करवाते हैं, वही बालक को सुलाते समय सारी कठोरता छोड़कर सुकोमल हो जाते हैं। दूध दही के लिए विश्व भर में विख्यात हरियाणा की मूल संस्कृति को दर्शाने के लिए संग्रहालय में घेर बनाया गया है। घेर का अर्थ तो आप जानते ही होंगे। घेर वह स्थान होता है जहाँ पर पशुओं को बांधते हैं। इसके साथ ही प्यारे बच्चों, बैलगाड़ी, लोहे की फलसी व लकड़ी की जेलियां आदि भी वहाँ रखी गई हैं। घेर में बनाई गई गंडासे से चारा काटते किसान की प्रतिकृति तो अनायास ही ध्यान आकर्षित करती है। वह एकदम जीवंत प्रतीत होती है। आपको ऐसा लगेगा जैसे हमारा ही कोई बुजुर्ग आदमी यहाँ पर चारा काटने का काम कर रहा है। वहाँ थोड़ा आगे चलते ही देसा में देश हरियाणा, जित दूध दही का खाना, ये नारा तो आपने खूब सुना होगा। देसा में देश हरियाणा, जित दूध दही का खाना, यह उक्ति संग्रहालय के रसोई घर को देखकर सार्थक प्रतीत होती है। हरियाणा के देसी घी का हर कोई दीवाना है। देसी घी की महक संग्रहालय में स्थापित रसोई में महसूस की जा सकती है। यहाँ दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती तथा चूल्हे पर रोटियां सेकती महिलाओं की प्रतिकृतियां इस रसोई घर को सजीव बना देती हैं। रसोई में हारी, बिलोनी, घिलड़ी, बोहिया आदि अनेक बर्तन रखे गए हैं और हमारे यहाँ ग्रामीण परिवेश में रहने वाले बच्चे इन शब्दों से परिचित भी होंगे और अपने घर व पास पड़ोस में देखते भी होंगे कि हारी, बिलोनी, घिलड़ी, बोहिया ये बर्तन कैसे होते हैं। हरियाणा में इस्तेमाल होने वाले अनेक प्रकार के वाद्य यंत्र व आवागमन के साधन जैसे रथ, बैलगाड़ी, बैलों की पालकी आदि को भी इस संग्रहालय में स्थान दिया गया है। महिलाओं द्वारा हाथ से बनाई गई वस्तुएं इसकी शोभा बढ़ाती हैं। बहुत सी वस्तुएं प्यारे बच्चों यहाँ पर रखी गई हैं जो हरियाणा की महिलाओं द्वारा अपने हाथों से बड़े प्यार से, बड़े जतन से बनाई गई हैं।
यहाँ पर रखा लगभग पाँच फुट ऊंचा हुक्का सहज ही सबको आकर्षित कर लेता है। इसके साथ साथ संग्रहालय में टेराकोटा का एक ऐसा हुक्का रखा गया है जिसमें न कोई जोड़ है और न ही इस पर रंग किया गया है। तो प्यारे बच्चों, धरोहर में एक ऐसी चारपाई भी है जिसमें ओम जय जगदीश हरे की आरती को बुनाई करके लिखा गया है। एक चारपाई में सूत से बुनाई करके ओम जय जगदीश की आरती को लिखना कितना कठिन व मुश्किल काम रहा होगा, इसका सहज ही अंदाजा आप लगा सकते हैं। इसके साथ ही छह पाए वाले चारपाई भी लोगों के आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। यहाँ रखे एक विशाल नगाड़े को देखकर होली की मस्ती भरे हुड़दंग वाला दृश्य आंखों के सामने आंख मिचौली करने लगता है। नगाड़ा तो आपने देखा भी होगा और कभी न कभी बजाया भी होगा या बजाते हुए देखा होगा। आप अपनी मम्मी या पापा से पूछेंगे कि नगाड़ा कौन कौन से मौक़ों पर बजाया जाता है। थोड़ा सा आगे चलते हैं तो प्यारे बच्चों, हरियाणा की महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले पारंपरिक परिधानों को भी संग्रहालय में सहजता से सजाया गया है। यहाँ रखे बावन कली के दामन को देखकर महिलाएं इसे उलट पुलट कर देखने को मजबूर हो जाती हैं। इस दामन की सबसे बड़ी खूबी है कि इसका वजन पंद्रह किलो है और इसको दोनों तरफ से पहना जा सकता है। ध्यान से सुनना, इस दामन का कितना वजन है? हाँ, पंद्रह किलो। और इसकी एक विशेषता ये भी है कि इसको दोनों तरफ से पहना जा सकता है। इसके साथ ही झांझण, कड़ी, झालरा, हसली, हथफूल व तागड़ी सहित पाँच किलो चांदी के आभूषण से सजी महिला की प्रतिकृति सभी महिलाओं को सहज ही अपनी ओर आकर्षित करती है। धरोहर में ऐसे पत्थरों को भी स्थान दिया गया है जो रबड़ की तरह हिलते हैं। ये पत्थर दादरी के पास स्थित कलियाणा गांव की पहाड़ी से मिले हैं। धरोहर में एक थिएटर भी है जिसमें दर्शकों को हरियाणवी लोकगीत, सांग, नाटक, भजन व रागनी आदि दिखाए जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि धरोहर सिर्फ एक संग्रहालय नहीं अपितु हरियाणवी संस्कृति एवं परंपराओं का अनूठा संगम है। धरोहर में हरियाणवी संस्कृति से जुड़ी सभी वस्तुओं का संकलन अभी भी जारी है और वह दिन दूर नहीं जब ये वस्तुएं धरोहर की धरोहर हो जाएंगी। तो प्यारे बच्चों, आप, आज हमने कुरुक्षेत्र स्थित संग्रहालय धरोहर के माध्यम से अपनी संस्कृति व परंपराओं को जाना। हमें भी यह प्रयास करना चाहिए कि अपनी जड़ों से, अपनी संस्कृति से जुड़े रहें और जहाँ भी अवसर मिले अपनी परंपराओं को सहेज कर रखें, क्योंकि परंपराओं से जुड़े रहने पर हम मजबूती से ज़मीन पर खड़े रहते हैं और इन्हीं को हम आने वाली पीढ़ी को सहजता से एक भेंट के रूप में दे सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि हमारे दादा दादी, नाना नानी, मम्मी पापा से हम कहानियाँ सुने, उनके बचपन की बातें पूछें, उनसे बात करें कि वो जब छोटे थे तो कैसे खेल खेलते थे, कौन कौन से उनके खिलौने होते थे, किस प्रकार का उनका बचपन रहा है, ये सभी बातें उनसे पूछें। और अगर हो सके तो किसी वस्तु रूप में, अगर वस्तु रूप में नहीं तो अपनी नोटबुक में नोट करके उसको अपनी आगे आने वाली पीढ़ी के लिए सहेज कर रखें। ऐसा हम सभी प्रयास करेंगे। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा कक्षा पांचवी का पाठ तेरह धरोहर। तो इस पाठ में कुछ शब्द आपको बहुत मुश्किल लगे होंगे, उनके अर्थ समझ में न आए होंगे, ऐसा संभव है। चलिए उन मुश्किल शब्दों का अर्थ हम जान लेते हैं। आइए, पहला है अनायास। अनायास का अर्थ है एकाएक या अचानक। अनायास, एकाएक, अचानक। आकर्षित, लगाव होना। आकर्षित, लगाव होना। जीवंत, जीता जागता। जीवंत, जीता जागता। पांडुलिपि, हाथ से लिखी हुई रचना। पांडुलिपि, हाथ से लिखी हुई रचना। पुरस्कृत, जिसे पुरस्कार मिला हो। पुरस्कृत, जिसे पुरस्कार मिला हो। प्रतिकृति, मूर्ति अथवा चित्र। प्रतिकृति, मूर्ति अथवा चित्र। वात्सल्य, संतान के प्रति प्रेम। वात्सल्य का अर्थ है संतान के प्रति प्रेम। शताब्दी, तो प्यारे बच्चों, शताब्दी का अर्थ है सौ वर्षों का समूह। संग्रहालय, संग्रहालय का अर्थ है वस्तुओं को संग्रह करने का स्थान। शताब्दी सौ वर्षों का समूह और संग्रहालय वस्तुओं को संग्रह करने का स्थान। तो प्यारे बच्चों, ये थे कुछ मुश्किल शब्दों के अर्थ। अब आपने पाठ को समझ लिया है, आशा है आपको समझ आया होगा। अब देखते हैं आपको कितना समझ आया। मैं कुछ प्रश्नों के उत्तर आपसे पूछूँगी, आप मुझे बताएँगे। चलिए तैयार हो जाइए, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, धरोहर संग्रहालय कहाँ स्थित है? मैं एक बार फिर दोहराती हूँ, धरोहर संग्रहालय कहाँ स्थित है? बताइए शाबाश। बिल्कुल सही, धरोहर संग्रहालय कुरुक्षेत्र में स्थित है। धरोहर संग्रहालय कुरुक्षेत्र में स्थित है। अगला प्रश्न है, संग्रहालय में कौन कौन सी झांकियां देखने को मिलती हैं? एक बार फिर सुनिए, संग्रहालय में कौन कौन सी झांकियां देखने को मिलती हैं? इसका उत्तर बताइए। बिल्कुल सही, संग्रहालय में हरियाणा प्रदेश के रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, तीज त्योहार तथा रीति रिवाजों की झांकियां देखने को मिलती हैं। एक बार फिर देखिए, संग्रहालय में हरियाणा प्रदेश के रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, तीज त्योहार तथा रीति रिवाजों की झांकियां देखने को मिलती हैं। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हरियाणा की एक विशेषता दूध दही का खाना है। इस संस्कृति की संग्रहालय में किस प्रकार दर्शाया गया है? एक बार फिर सुनिए, हरियाणा की एक विशेषता दूध दही का खाना है। इस संस्कृति को संग्रहालय में किस तरह दर्शाया गया है? तो इसका उत्तर है प्यारे बच्चों, संग्रहालय में घेर नामक स्थान पर विभिन्न दुधारू पशु दिखाई देते हैं और दूध मथती महिला के साथ गेलड़ी, बिलोनी आदि के चित्र हरियाणा की दूध दही का खाना वाली संस्कृति को भली भांति दर्शाते हैं। एक बार फिर देखिए, संग्रहालय में घेर नामक स्थान पर विभिन्न दुधारू पशु दिखाई देते हैं और दूध मथती महिला के साथ गेलड़ी, बिलोनी आदि के चित्र हरियाणा की दूध दही का खाना वाली संस्कृति को भली भांति दर्शाते हैं। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हरियाणा की रसोई की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं?
एक बार फिर सुनिए, हरियाणा की रसोई की क्या क्या विशेषताएँ बताई गई हैं। तो प्यारे बच्चों, बताइए कौन बताएगा इसका उत्तर? देखते हैं। संग्रहालय में दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती तथा चूल्हे पर रोटियाँ सेकती महिलाओं के साथ देसी घी की महक हरियाणा की रसोई की विशेष पहचान है। एक बार फिर देखिए, संग्रहालय में दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती तथा चूल्हे पर रोटियाँ सेकती महिलाओं के साथ देसी घी की महक हरियाणा की रसोई की विशेष पहचान है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। अगला प्रश्न है प्यारे बच्चों, बावन कली के दामन की क्या विशेषताएँ हैं? बावन कली के दामन की क्या विशेषताएँ हैं? तो बावन कली के दामन की पहली विशेषता है, इस दामन का वज़न पंद्रह किलो है। दूसरी विशेषता है, इसमें बावन कली हैं। और तीसरा हम कह सकते हैं कि इसको दोनों तरफ़ से पहना जा सकता है। इसके साथ ही यह सभी को बहुत आकर्षित करता है। एक बार फिर देखिए, बावन कली के दामन की निम्न विशेषताएँ हैं। इस दामन का वज़न पंद्रह किलो है, इसमें बावन कली हैं, इसको दोनों तरफ़ से पहना जा सकता है और यह सहज ही सभी को आकर्षित करता है। तो प्यारे बच्चों, ये थे पाठ में आए कुछ प्रश्नों के उत्तर। आशा है आप सभी को अवश्य ही समझ आए होंगे। हाँ तो प्यारे बच्चों, अब हम जान लेते हैं आप अपनी रसोई के स्वाद से कितने परिचित हैं। तो तैयार हो जाइए, मैं कुछ वस्तुओं के, खाने पीने की चीज़ों के नाम आपके सामने बोलती हूँ और आप मुझे बताएँगे उनका स्वाद कैसा है। सभी बच्चे तैयार? चलिए शुरू करते हैं। छाछ, बताइए शाबाश। खट्टा, छाछ खट्टा। बाजरे की खिचड़ी नमकीन।
लापसी कौन बताएगा? सभी ने खाई तो अवश्य होगी। हाँ शाबाश। लापसी का स्वाद मीठा होता है। चूरमा, ये तो सभी खाते हैं। मीठा, कढ़ी, खट्टी, गुलगुले, मीठे, राबड़ी। हम्म कुछ बच्चे नमकीन बता रहे हैं, कुछ आवाज़ें मीठी बता रही हैं। बिल्कुल सही, राबड़ी नमकीन भी हो सकती है और मीठी भी। इनको दोनों स्वाद में हम खाते हैं। शाबाश प्यारे बच्चों, सभी ने बहुत अच्छे उत्तर दिए। इसका मतलब आप रसोई के स्वाद से बिल्कुल परिचित हैं। अब आप मुझे बताइए, नोटबुक में लिखने के लिए किस वस्तु की ज़रूरत पड़ती है? बताइए शाबाश, इसका प्रयोग तो आप हर रोज करते हैं। बिल्कुल सही, नोटबुक में लिखने के लिए पेन या पेंसिल की आवश्यकता पड़ती है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं कुछ वस्तुओं के नाम बताऊँगी तो आप मुझे उनका प्रयोग बताएँगे। कब वह कहाँ उनका प्रयोग होता है या कब वह कहाँ उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए, शुरू करते हैं। बिलौनी, दही बिलोने के लिए। बिलौनी, दही बिलोने के लिए। घिलड़ी, घी रखने के लिए। घिलड़ी, घी रखने के लिए। बोहिया, रोटी रखने के लिए। बोहिया, रोटी रखने के लिए। बुखारी, अनाज रखने के लिए। प्यारे बच्चों, मैं यहाँ बता देना चाहती हूँ आप सबको कि ठंडे प्रदेशों में बुखारी का प्रयोग होता है आग जलाने के लिए और हमारे हरियाणा में बुखारी का प्रयोग होता है अनाज रखने के लिए। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। बैलगाड़ी सामान ढोने के लिए, बैलगाड़ी सामान ढोने के लिए, पालकी बैठने के लिए, पालकी बैठने के लिए, गंडासा काटने के लिए, गंडासा काटने के लिए। ग्रामीण परिवेश में इसका प्रयोग आप सबने देखा भी होगा या अपने घर में भी आप कुछ बच्चे देखते होंगे। बीजना, बीजना का प्रयोग प्यारे बच्चों हवा करने के लिए होता है। पंखी, इसका प्रयोग भी हवा करने के लिए होता है। भिजना हवा करने के लिए, पंखी का प्रयोग भी हवा करने के लिए। टोकनी, तो टोकनी का प्रयोग प्यारे बच्चों पानी स्टोर करने के लिए भी होता है और पानी बाहर से ढोने के लिए भी, पानी रखने के लिए या पानी ढोने के लिए। तो ये थे कुछ शब्द जिनसे आप हो सकता है पहले से परिचित हों, अगर नहीं हैं तो आपको कुछ नए शब्दों का पता चला, आपने सीखे, आपको अच्छा लगा। तो प्यारे बच्चों, आगे हम करते हैं भाषा की बात। तो शुरू करते हैं। गांव में महिलाएं सुबह सुबह दूध बिलोते हुए गीत गाती हैं। गांव में महिलाएं सुबह सुबह दूध बिलोते हुए गीत गाती हैं। इस वाक्य में दूध व गीत संज्ञा है तथा बिलोते हुए व गाती हुई क्रियाएं हैं। एक बार फिर देखना, इस वाक्य में दूध व गीत संज्ञा है तथा बिलोते हुए व गाती हुई क्रियाएं हैं। इसी तरह निम्नांकित वाक्यांशों से संज्ञा व क्रिया शब्द छांट कर लिखें। तो आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं कि संज्ञा व क्रिया क्या होते हैं। तो प्यारे बच्चों, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार फिर दोहरा लेते हैं। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अगर आसान शब्दों में कहें तो नाम को ही संज्ञा कहते हैं। इसी प्रकार जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पाया जाए उन्हें क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पाया जाए उन्हें क्रिया कहते हैं, यानी काम को ही क्रिया कहते हैं। अब देखते हैं निम्न वाक्यांशों में हमें संज्ञा व क्रिया अलग करनी है। तो अब हम इसको आसानी से कर सकते हैं। हमें देखना है संज्ञा यानी नाम, क्रिया यानी काम, इन दोनों को अलग-अलग करना है। पहला वाक्यांश है दही मथना।
तो दही आपको पता है एक खाने की वस्तु का नाम है। दही संज्ञा और मथना क्रिया। दूध निकालना, दूध एक पेय पदार्थ का नाम है और निकालना क्रिया है। रोटी सेकना, रोटी संज्ञा, सेकना क्रिया। झूला झूलना, झूला झूलना, झूला संज्ञा, झूलना क्रिया। रथ हाँकना, आपको पता है रथ एक वाहन का नाम है। रथ संज्ञा, हाँकना क्रिया। चित्र बनाना, चित्र संज्ञा है और बनाना क्रिया है, काम है। फोटो खींचना, फोटो क्या है? संज्ञा है, नाम है और खींचना क्रिया है। तो अब आप समझ गए होंगे संज्ञा और क्रिया में क्या अंतर है। अन्य वाक्यांशों को लेकर भी आप इसका अभ्यास अपनी नोटबुक में लिखकर कर सकते हैं। अब प्यारे बच्चों, धरोहर में ऐसे पत्थरों को भी स्थान दिया गया है। इस वाक्य में भी निपात है। इसी तरह ही, भी, तो, तक निपात कहलाते हैं। आपने सुना, एक बार फिर देखिए, ही, भी, तो, तक निपात कहलाते हैं। इनका प्रयोग करते हुए हम वाक्य बनाएंगे। लेकिन वाक्य बनाने से पूर्व हम जान लेते हैं कि निपात किसे कहते हैं। किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें निपात कहते हैं। एक बार फिर सुनिए, किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें निपात कहते हैं। तो आइए अब हम इन निपात शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाते हैं। पहला है ही। तो इससे हम वाक्य बना सकते हैं, तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा। विशेष भार इस वाक्य में दिया गया है, तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा। अगला वाक्य हम बनाएंगे भी से।
कल मैं भी आपके साथ चलूँगा। कल मैं भी आपके साथ चलूँगा। अगला वाक्य हम बनाएँगे तो से। तुमने तो हद कर दी। विशेष भार यहाँ दिया गया है, तुमने तो हद कर दी। अगला है तक। तो इससे हम वाक्य बना सकते हैं प्यारे बच्चों, उसने मुझसे बात तक नहीं की। अपनी नाराजगी को जाहिर करने के लिए विशेष भार यहाँ दिया गया है, उसने मुझसे बात तक नहीं की। तो प्यारे बच्चों, ये थे निपात शब्द जिनको लेकर हमने एक एक वाक्य बनाया। इन शब्दों को लेकर अन्य वाक्य लिखने का प्रयोग अब आप अपनी नोटबुक में करेंगे और इन शब्दों को लेकर एक एक वाक्य इन जो मैंने आपको बताया इससे अलग वाक्य अब आप अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। तो प्यारे बच्चों, अब करते हैं आपकी बात आपके साथ। तो आप मुझे बताएँगे कि आपके घर में आपके पूर्वजों द्वारा रखी हुई कौन सी वस्तुएँ रखी हैं। आपके घर में पूर्वजों द्वारा रखी हुई किन्हीं दो वस्तुओं के नाम आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेंगे। पाठ में कई स्थानों पर नगाड़े की बात की गई है, तो आप पता लगाएँगे कि नगाड़े को किन किन मौकों पर बजाया जाता है। मम्मी, पापा, दादा दादी या नाना नानी से पूछेंगे कि नगाड़े को किन किन मौकों पर बजाया जाता है। इसके साथ ही प्यारे बच्चों, धरोहर में आपने खिलाड़ियों और स्वतंत्रता सेनानियों के छायाचित्र देखे, तो आप भी हरियाणा के प्रसिद्ध खिलाड़ियों के नाम की सूची बनाएँगे जो आपको बहुत पसंद हो और साथ में उनके चित्र भी अपनी नोटबुक में चिपका लेंगे। हरियाणा के प्रसिद्ध खिलाड़ी जो आपको बहुत पसंद हो, उनके नाम की सूची बनाकर उनके चित्र भी अपनी नोटबुक में चिपका लेंगे। और इसके साथ ही एक बिल्कुल आसान प्रश्न जिसका उत्तर आप अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। आपकी माताजी कौन सी पोशाक पहनती हैं?
और धरोहर में स्त्रियों को दामन पहने दिखाया गया है। धरोहर में स्त्रियों को दामन पहने दिखाया गया है तो उस पोशाक में और आपकी माताजी द्वारा पहनी जाने वाली पोशाक में क्या अंतर है और क्या समानताएं हैं। दो अंतर और दो समानताएं आप अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। तो ये थी आपकी बात आपके साथ। इसमें ये बच्चे ध्यान रखेंगे कि कोई भी उत्तर गलत नहीं होगा, सभी बच्चों के उत्तर सही होंगे, जो भी आप लिखोगे वह सही होगा। तो ये थी बच्चों कहानी धरोहर की। अवश्य ही आपको अच्छी लगी होगी, आपको समझ आया होगा। तो इसी के साथ मैं चलती हूँ, एक बार फिर मिलूंगी एक नई प्रस्तुति के साथ, एक नए विषय के साथ आपसे मिलने। तब तक के लिए धन्यवाद।